नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के Painting वाले स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं एक चीज़ आप लोगों को क्लियर कर दूं, वो है समकालीन और आधुनिक। इसके अंदर थोड़ा सा हमारा डिफरेंस होता है। हम समकालीन किसे कहेंगे? तो दोस्तों, समकालीन है वो चीज़ जो हमारे समय के साथ साथ चल रही हैं। जैसे अभी हम भी हैं और हमारे साथ ही साथ कुछ कलाकार अपने फील्ड में प्रयोग कर रहे हैं, नए तरीके से चित्र बना रहे हैं, तो वो कहलाएंगे समकालीन, यानी हमारे कालीन चित्रकार या मूर्तिकार या फिर गायक या फिर नृत्यांगनाएं, है ना। लेकिन जो इस समकालीन में कुछ इस तरह के आर्टिस्ट भी आ जाएंगे जो अभी कुछ जल्दी ही समय में गुजरे हैं, यानी जो बहुत ज़्यादा पुराने नहीं हैं, जो जा चुके हैं अभी जल्दी में ही, और या फिर जो अभी भी काम कर रहे हैं, ये चीज़ कहलाएगी समकालीन, जिसको हम कंटेम्प्रेरी बोल देते हैं इंग्लिश में। दूसरा वर्ड है दोस्तों यहाँ पे आधुनिक। आधुनिक जिसको हम बोल देते हैं मॉडर्न, ठीक है। आधुनिक काल कला के क्षेत्र में शुरू हो जाता है बंगाल शैली से, यानी कि लगभग 20वीं शताब्दी से, ठीक है। बाकी आप हिस्ट्री में पढ़ते हो तो किसी क्षेत्र में आधुनिक काल 18वीं शताब्दी से आया, किसी में 16वीं शताब्दी से आया, लेकिन हमारी Painting में आधुनिक हम हुए कब? 20वीं शताब्दी में बंगाल शैली से। तो यहाँ पर हम कुछ तो आधुनिक कलाकारों को पढ़ेंगे और कुछ समकालीन कलाकारों को पढ़ेंगे, उनको जानेंगे और उनके चित्रों को भी जानेंगे। सबसे पहला चित्र दोस्तों जो आपके सिलेबस में यहाँ पे दिया हुआ है वो है राम समुद्र का मान मर्दन करते हुए। तो दोस्तों इस चित्र का नाम है समुद्र राम समुद्र का मान मर्दन करते हुए, या फिर समुद्र का गर्व चूर्ण करते हुए श्री राम, या फिर मतलब एक तरह से मद मर्दन का मतलब होता है अभिमान तोड़ते हुए। तो इस चित्र को आप पहचान लेना अगर इसके थोड़े से वर्ड ऊपर नीचे जा रहे होंगे तो। और दोस्तों इसके चित्रकार हैं राजा रवि वर्मा, इनके बारे में अभी हम बात करेंगे। और ये आधुनिक काल के चित्रकार हैं। इन्होंने इस चित्र को कैनवास पर तेल रंग से बनाया है और जब 19वीं शताब्दी लगभग खत्म हो रही थी उस वक्त इन्होंने इस चित्र को बनाया है और ये चित्र वर्तमान में चित्रशाला मैसूर कर्नाटक में सुरक्षित है। दोस्तों सबसे पहले मैं आ जा रही हूँ संग्रह पर। तो इससे पहले हमने जितने भी चित्र लगभग आपके, चाहे फर्स्ट टर्म की बात हो चाहे सेकंड टर्म की बात हो, जितने भी चित्र हम पढ़ रहे हैं वो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं। सिर्फ एक ये चित्र निकल कर आया है जो आपका कर्नाटक में मैसूर के चित्रशाला में रखा हुआ है। इसके अतिरिक्त एक चित्र और आएगा जिसको हम आगे पढ़ेंगे, जो आपका राष्ट्रीय संग्रहालय से अलग रखा हुआ है। अदरवाइज आपके सिलेबस में जितने भी चित्र हैं, जितनी भी पेंटिंग्स हैं, मूर्तियां हैं या छापाकार छापा चित्र ही क्यों ना है, वो सभी के सभी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखे हुए हैं। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी कि 19वीं शताब्दी उत्तरार्ध क्या है। तो दोस्तों 19वीं शताब्दी क्या होगी, तो आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कि 1920, 1925, 30 ये वाला समय 19वीं शताब्दी का होगा। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको करेक्ट करूंगी कि 19वीं शताब्दी 1900 करके नहीं होगी, 1800 करके होगी। 1850, 1860, 1825 ये सारी चीज़ें 19वीं शताब्दी के अंतर्गत आएंगी। जैसे कि हम बोलते हैं कि हम 21वीं सदी में हैं, तो 21वीं सदी में हैं तो हमारा जो सन जो चल रहा है अभी वो चल रहा है क्या, 2022, तो 20 है, है ना, और 20 से ऊपर की काउंटिंग हम कर रहे हैं, इस वजह से हम 21वीं सदी में हैं। तो ये चित्र बना है 19वीं शताब्दी का उत्तरार्ध, यानी कि 1875 के बाद के समय पे। अब ये माध्यम है दोस्तों कैनवास पर तेल रंग, इसके बारे में भी मैं थोड़ी सी बात करूंगी। तो अधिकतर जो चित्र बने हुए हैं वो या तो हैंडमेड शीट पर बने हुए हैं या कागज पर बने हुए हैं, लेकिन ये चित्र बना हुआ है कैनवास पे। कैनवास क्या होता है, कागज की अपेक्षा थोड़ा सा मोटा होता है और उस पर बना हुआ है ये तेल रंगों से। अभी तक हमने जितने भी आर्टिस्ट पढ़े, जितनी भी लघु चित्र शैलियाँ पढ़ी, सभी के अंदर हम कौन सा या कलाकारों ने कौन सा रंग प्रयोग में लाया, वाटर कलर प्रयोग में लाया। फिर चाहे उन्होंने उसको अलग तरीके से यूज़ किया हो, जैसे टेम्परा पद्धति में कर लिया या वॉश पद्धति में कर लिया, लेकिन यहाँ पर राजा रवि वर्मा एक ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने तेल रंग से चित्र बनाए। ये आ, इंडिया के पहले ऐसे आर्टिस्ट हैं राजा रवि वर्मा जिन्होंने तेल रंगों का प्रयोग किया। तेल रंगों का प्रयोग इससे पहले होता था, लेकिन कहाँ होता था, पश्चिमी सभ्यता में। तो इन्होंने पश्चिमी सभ्यता का अनुकरण करके तेल रंगों का प्रयोग अपनी चित्रकला में किया। आधुनिक वर्ड दोस्तों मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। अब है राजा रवि वर्मा। राजा रवि वर्मा के बारे में हम बहुत अच्छे से जानेंगे जब हम राजा रवि वर्मा को पढ़ेंगे। अभी हम उनके चित्र को पढ़ रहे हैं राम समुद्र का मन मर्दन करते हुए। तो दोस्तों जहां तक मुझे याद है आप सभी को एक वो वाली कहानी याद होगी, अगर आप कभी आपने कभी रामायण को पढ़ा है या अपने घर में सुना है या टीवी पर आती है तब आपने देखा होगा। तो उसके अंदर एक ऐसी घटना है जिसके अंदर जब श्री राम जाते हैं लंका जाना होता है उन्हें तो रास्ते में बड़ा सा समुद्र होता है, तो उनका ये होता है कि अभी हम सारे सेना के साथ उस पार कैसे जाएंगे। तो उस वक्त वो प्रार्थना करते हैं समुद्र से कि वो उनको मार्ग दे दे, लेकिन आ, समुद्र नहीं देता। देखो समुद्र का इतना ही बड़ा अस्तित्व है, उसके पास इतनी सारी चीज़ें हैं, वो अगर एक बार उसकी लहरों में आ, मतलब उत्थान आ जाए, है ना, थोड़ा वेग से वो बहने लगे तो वो तो सारा जलमग्न हो जाएगा। तो उस चीज़ का अभिमान समुद्र को अपने ऊपर था। इसके अतिरिक्त उसके अंदर इतनी ही सारी धन संपदा, इतने सारे जीवों का पालन पोषण समुद्र कर रहा होता है, तो वो बहुत ज़्यादा अभिमानी था। तो वो ऐसे प्रार्थना को सुन करके वो नहीं आता है। तो क्या होता है कि फिर श्री राम बोलते हैं कि जाना तो है ही, तो उनको जब प्रार्थना को इग्नोर कर दिया समुद्र ने, तो श्री राम को थोड़ा सा क्रोध आ जाता है और वो क्रोध में कहते हैं तो फिर ठीक है, मार्ग तो मुझे चाहिए ही। तो वो अपना धनुष उठा लेते हैं और उस धनुष पे बाण चढ़ा देते हैं और बोलते हैं ठीक है, तो अब मैं इस धनुष से तुम्हारा अस्तित्व ही ख़त्म कर देता हूँ, जिस पे तुम्हें इतना घमंड है, मतलब तुम्हारे सारे जल को ही मैं सुखा देता हूँ। तो ऐसा जब वो समुद्र देव सुनते हैं तो क्या होता है कि वो एकदम से निकल आते हैं और क्षमा याचना करने लगते हैं, प्रार्थना करते हैं कि आ, क्या नाम है, नहीं आप ऐसा ना करें और मैं मार्ग देता हूँ। तो फिर आ, साथ में इस चित्र को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक पुरुष आकृति है जो श्री राम की तरह यहाँ पे चित्रित की है चित्रकार ने, जो पास ही समुद्र के पास ही शिलाओं पर खड़े हैं। सफ़ेद रंग की धोती उन्होंने पहनी हुई है, उनके सीधे हाथ में बाण और उल्टे हाथ में धनुष भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। बहुत ही यथार्थवादी चित्र यहाँ पर चित्रकार ने बनाया है, मतलब लाइट एंड डार्क भी उन्होंने दिखाया है। साथ ही साथ समुद्र में जो लहरें हैं उन लहरों को भी दिखाया है। पास वाली जो लहरें हैं उनको उसने सफ़ेद दूधिया रंग से लगभग दिखाया है और पीछे समुद्र देव की आकृति को दिखाया है जो ऐसा ना करने के लिए मना कर रही है। उसके साथ ही साथ दो महिलाएं आकृति भी हैं जो माना जा सकता है कि वो समुद्र देव की पत्नियां रही होंगी। इसके साथ ही साथ आकाश से एक बिजली भी उन्होंने गिरती हुई दिखाई है, वो भी उन्होंने मतलब डार्क कलर से, डार्क कलर का मतलब आसमान उन्होंने दिखाया है और उसके ऊपर उस बिजली को सफ़ेद रंग से दिखाया है। तो चित्र के अंदर छाया और प्रकाश मतलब लाइट एंड डार्क भी उन्होंने दिखाया है। और दोस्तों ये जो छाया प्रकाश दिखाने की टेक्निक है, तेल रंग से चित्र में कलर करने की टेक्निक है, ये पश्चिमी सभ्यता में ऐसा होता था।
तो इस कारण से राजा रवि वर्मा जो चित्रकार हैं हमारे, उनको ये कहा जाता है कि वो पश्चिमी कला से प्रभावित थे, लेकिन उनको जो उनके जो चित्रों के विषय थे वो भारतीय ही थे। भारतीय मतलब भारत में हुई घटनाओं पर आधारित, भारत की पौराणिक कथाओं पर आधारित। यहाँ पर एक वर्ड आया है पौराणिक, मैं पौराणिक शब्द भी यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी। पौराणिक होता है हमारे धर्म ग्रंथों पर या पुरानी कथाओं या कथानकों पर आधारित जो चित्र बनाए गए हैं उनको हम पौराणिक चित्र कहते हैं। और भारत के प्रथम पौराणिक चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। हम आज की डेट में जो देवी देवता को देखते हैं कि जिस स्वरूप में हम उनको देखते हैं तो क्या देखते हैं, चाहे वो माता लक्ष्मी है, चाहे वो पार्वती जी हैं या वो सरस्वती माता हैं, उन्होंने क्या पहना हुआ है, साउथ की कांजीवरम साड़ी। तो उनको ये रूप किसने प्रदान किया, वो रूप प्रदान करने वाले आर्टिस्ट थे राजा रवि वर्मा। क्योंकि ये खुद साउथ के थे तो वहाँ का जो पहनावा है उसी पहनावे में इन्होंने हमारे देवी और देवताओं को चित्रित किया। फिर चाहे हम विष्णु जी को ले लेते हैं तो विष्णु जी की भी जो धोती होती है वो भी साउथ इंडियन ही होती है, मतलब सिल्क की ही होती है। क्यों, वहाँ पर सिल्क पहनने का प्रावधान अधिक है। तो राजा रवि वर्मा भारत के पहले ऐसे पौराणिक चित्रकार थे जिन्होंने हमारे हिंदू देवी देवताओं को चित्रित किया और घर घर तक पहुंचाया। अभी हम बात कर रहे थे इस चित्र के बारे में, तो इस चित्र का थोड़ी सी डिटेलिंग जो यहाँ पर इसमें दी गई है इसको भी हम देख लेते हैं। तो 19वीं शताब्दी के अंत में दोस्तों ये चित्र बना है, तेलिया रंग से कैनवास पर बना है, मैं बता चुकी हूँ। वाल्मीकि रामायण से इस कथानक को उठाया गया है। इसके अंदर श्री राम को समुद्र का मन मर्दन यानी कि अभिमान का मर्दन यानी कि गर्व को नष्ट करते हुए दिखाया गया है। रामायण के एक प्रसंग में श्री राम अपनी वानर सेना के साथ लंका जाने की तैयारी करते हैं ताकि रावण के चंगुल से सीता जी को छुटाया जा सके, परंतु विशाल समुद्र ने उनका मार्ग अवरुद्ध कर रखा है। अवरुद्ध मतलब रोक रखा है। श्री राम समुद्र से मांग दे, मार्ग देने की प्रार्थना करते हैं, परंतु समुद्र उन पर समुद्र पर उनकी प्रार्थना का कोई असर नहीं होता। तो राम क्रोधित होकर अपना धनुष उठा लेते हैं और समुद्र को समूल नष्ट करने की चेतावनी देते हैं। राजा रवि वर्मा का चितेरा मन इस पल को आकार देता है, यानी कि इस कथानक को चित्रित करता है, जिसके अंदर श्री राम को समुद्र के किनारे पर एक शिला पर क्रोधित मुद्रा में बाएं हाथ में धनुष व दाहिने हाथ में तीर पकड़े हुए चित्रित किया है। उनके वस्त्रों से पवन के बहने का, समुद्र के पास बहुत तेज तेज हवाएं चलती हैं और उस हवाओं को उन्होंने दिखाया है उनके उड़ते हुए वस्त्रों के साथ।
दूसरा है, समुद्र के किनारे की ओर तेजी से आगे बढ़ती हुई लहरें शिलाओं से टकराकर सफेद दूध की तरह बिखरती हुई दिखाई पड़ती हैं। दूर की लहरों के बीच तीन मानव आकृतियां दिखाई गई हैं। मध्य में बड़ी आकृति समुद्र देव की है, जो दोनों हाथ ऊपर उठाए मानो श्री राम को ऐसा ना करने की प्रार्थना कर रही हो, जबकि अन्य दो छोटी आकृतियां जलचरों की और देवताओं की हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर explanation है कि छोटी आकृतियां या तो जलचरों की हैं या देवताओं की हैं, लेकिन अगर हम इस चित्र को ध्यान से देखते हैं तो वो दो आकृतियां महिला आकृति जैसी प्रतीत होती हैं दूर से देखने पर, तो जिसमें कि एक महिला आकृति का साड़ी का पल्लू भी हमको दिख रहा है, तो बीच में एक पुरुष आकृति है, तो ऐसा माना जा सकता है कि वो महिलाएं आकृति समुद्र देव की पत्नियां हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ इतना भी लिख कर आते हैं कि दो छोटी आकृति दिख रही हैं, वो देवता भी हो सकते हैं या जलचर भी हो सकते हैं, तो दोस्तों इनमें से आप कुछ भी लिखते हैं आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। आगे देख लेते हैं, तो वो जो आकृति है वो अपने जीवों की रक्षा के लिए श्री राम जी से क्षमा याचना कर रहे हैं। पृष्ठभूमि में गहरे रंगों के मिश्रण से आकाश को दिखाया गया है, जिसके मध्य में आकाशीय बिजली की चमक दिखाई गई है। इस चित्र में रंगों को इतनी सौम्यता यानी कि नाजुकता से भरा गया है कि किसी का भी ध्यान ये चित्र अपनी ओर आकर्षित करने में सक्षम है। इस चित्र में यूरोपीय शैली के गुण, प्रकाश, छाया का प्रदर्शन किया गया है। रेखा चित्र में लयात्मकता का भी आभास यहाँ पर होता है। दोस्तों एक वर्ड आया था यथार्थवाद। मैं आपको यहाँ पे यथार्थवाद के बारे में भी थोड़ा सा बताना चाहूंगी कि यथार्थवाद क्या है। जो जैसा है उसको ऐसा ही चित्रित करना यथार्थवाद कहलाता है। किसी वस्तु को या व्यक्ति को किसी एक जगह पर बिठाया या खड़ा किया जाए और सूर्य का प्रकाश उस पर पड़ रहा हो तो आप ध्यान से देखिएगा कि सूर्य का प्रकाश दोनों तरफ बराबर नहीं पड़ता, किसी एक साइड ज़्यादा पड़ता है और दूसरी साइड कम पड़ता है। हमारा शरीर के एक हिस्से पर प्रकाश ज़्यादा पड़ेगा और दूसरे पर कम पड़ेगा, और हमारे शरीर को उसी प्रकाश की उपस्थिति में चित्रित करना, मतलब जहाँ पर प्रकाश ज़्यादा है ज़्यादा दिखाना और जहाँ पर कम है कम दिखाना ही यथार्थवाद है। अगर किसी व्यक्ति के एक आंख पर चोट लगी हुई है और पट्टी बंधी हुई है तो उस पट्टी के साथ ही उस व्यक्ति को चित्रित करना यथार्थवाद कहलाएगा, जो कि पश्चिमी कला की देन है। हमारी भारतीय कला में या परंपरावादी कला में क्या होता है, सामने क्या है उस चीज को छोड़ करके वो चित्र सुंदर कैसे लग सकता है उसका प्रयास किया जाता है और प्रतीकात्मक चित्र बनाए जाते थे। यथार्थवाद के साथ समय के साथ क्या हुआ, जैसे ही कैमरे का आविष्कार हुआ और कैमरा अस्तित्व में आया, वैसे ही यथार्थवादी जो अंकन है वो कम हो गया। फिर क्या, चित्रकारों ने अपनी कला में और बहुत से प्रभाव या चेंजेस किए जिसको हम आगे अपना पढ़ेंगे। अब जी दोस्तों, तो अब बात कर लेते हैं राजा रवि वर्मा के बारे में। तो राजा रवि वर्मा का जन्म 1848 को केरल के किलीमनूर में हुआ था। दोस्तों केरल साउथ में पड़ता है और साउथ में केरल के अंदर एक जगह है किलीमनूर, जहां पर राजा रवि वर्मा का जन्म एक बड़े राजसी परिवार में हुआ था। राजा रवि वर्मा का आरंभ से ही चित्रकला में बहुत गहन रुचि थी और इसकी आरंभिक शिक्षा उन्होंने अपने चाचा जी से ली थी, जिनका नाम था राज वर्मा। इसके बाद उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया पश्चिमी कला में और तेलीय चित्रकारी में, तो इसकी शिक्षा ली उन्होंने डच चित्रकार थियोडोर जेनसन से, क्योंकि जो तेल चित्रकारी थी वो इंडिया में नहीं होती थी, बाहर होती थी, तो ये उन्हें बाहर के कलाकार से सीखना पड़ा। दोस्तों बात कर लेते हैं त्रावणकोर के राज दरबार की। तो दोस्तों राजा रवि वर्मा के परिवार के लोगों का त्रावणकोर राज दरबार में अच्छा आना जाना था, उनके संबंध थे इस राज दरबार से। तो राजा रवि वर्मा ने अपने बहुत से चित्र त्रावणकोर में राज दरबार में उपहार में दिए हैं और उनके कहने पर बनाए हैं, जिस पर उन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी त्रावणकोर के सम्राट के द्वारा दिए गए हैं। मैं राजा रवि वर्मा के बारे में आपको बता चुकी हूँ कि ये भारत के पहले तेल चित्रकार थे। इनको भारत का रेम्ब्रा नाम से भी आ, कहा जाता है, यानी भारत का रेम्ब्रा कहा जाता है राजा रवि वर्मा जी को। और ये पहले भारतीय चित्रकार थे जिन्होंने पश्चिमी सभ्यता पर प्रकाश, छाया में प्रकाश का प्रयोग करके तेल रंगों से चित्र बनाए थे। इनके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो इन्होंने भारतीय विषय वस्तुओं को ही चित्रित किया, लेकिन यूरोपियन शैली में ही चित्रित किया। और यूरोपियन शैली, मैं जो बार-बार वर्ड बोल रही हूँ कि पाश्चात्य कला, पाश्चात्य कला यूरोप में ही होती थी, इस कारण इस चीज को यूरोपीय शैली भी कहा जाता है। राजा रवि वर्मा के जो चित्र थे वो महाकाव्यों और पुराणों पर आधारित थे। उनकी चित्रकला के विशिष्ट तत्वों के संयोजन से भारतीय कला को नए आयाम उन्होंने दिए। उन्होंने स्त्रियों पर आधारित चित्रकला को जन्म दिया। उन्होंने अपने मुख्य पात्र जो चित्रों के लिए रखे वो थे सीता, शकुंतला तथा अन्य महिला पात्र।
दक्षिण भारतीय स्त्रियों के रंग रूप व सज्जा को आदर्श मानकर उन्होंने चित्रण किया। उनके बनाए गए चित्रों में चंचलता की कमी और एक ठहराव नजर आता है। रंगों की अधिकता चित्रों को बोझल व नीरस बताते जान पड़ते हैं। इसके बावजूद भी वे उस युग के एक महान चित्रकार थे। राजा रवि वर्मा की प्रमुख कृतियां हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, सुकेसी, रावण जटायु, इंद्रजीत पर विजय, भारतीय फल विक्रेता। दोस्तों, ये सभी चित्र तेल चित्र हैं। इसके अतिरिक्त दोस्तों, मैं आपको राजा रवि वर्मा के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना के बारे में यहाँ पर ज़रूर बताऊंगी, क्योंकि हम किसी आर्टिस्ट को तभी समझ सकते हैं जब हम उनके बारे में थोड़ा सा जानते हों। तो दोस्तों, एक लिथोग्राफी प्रेस होती है। आगे जब हम छापा चित्रकारों को पढ़ेंगे तो वहाँ पर इसका जिक्र आएगा कि लिथोग्राफ क्या होता है। तो वो एक प्रिंटिंग प्रेस हुआ करती थी पुराने टाइम पे। तो सबसे पहले उस प्रिंटिंग प्रेस की जो स्थापना करी थी वो राजा रवि वर्मा ने की थी। दोस्तों, राजा रवि वर्मा उस समय के बहुत बड़े कलाकारों में से एक थे, या कहा जाए कि सबसे बड़े कलाकार थे। क्यों? क्योंकि उनके विषय क्या थे? भारतीय पौराणिक चित्र। और हर किसी को अपने देवी देवताओं को घर में सजाने का एक मौका दिया राजा रवि वर्मा ने। तो उनके चित्र इतने महंगे बिकते थे कि एक चित्र उस जमाने में लगभग दो हज़ार का बिकता था। और हर परिवार चाहता था, उनके पास डिमांड इतनी आती थी कि वो उतनी स्पीड में चित्र नहीं बना पाते थे। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया कि एक लिथोग्राफी प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करी और मुंबई में करी। इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि प्रथम लिथोग्राफी प्रेस मुंबई में लगाई किसने? राजा रवि वर्मा ने। दोस्तों, उस प्रेस से क्या हुआ कि वो एक चित्र को बनाते और फिर उसका प्रिंट यानी कि उसका छापा चित्र निकाल करके वो डिमांड पूरी करने लगे। छापा चित्र निकाल के डिमांड पूरी करते थे तो वो चित्र ओरिजिनल नहीं होता था। इस कारण अब उनके चित्रों की कीमत जहाँ दो हज़ार थी वो अब दो सौ रुपये पर आ गई। अब वो हर प्रिंट को दो सौ रुपये में बेचते थे। इससे क्या होता था, जितनी डिमांड होती थी वो उतने चित्रों की पूर्ति कर पाते थे। इसको देखकर बहुत से लोगों ने लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना कर ली और राजा रवि वर्मा से चित्र को दो हज़ार में खरीद कर उसकी प्रतियां निकाल करके बेचना शुरू कर दिया। अब उनके जो चित्र थे दूसरे लोग भी प्रिंटिंग प्रेस से छाप कर बेचने लगे। तो इससे क्या हुआ कि उनके जो चित्रों की कीमत थी वो दो सौ रुपये से गिरकर बीस रुपये हो गई।
इसके बाद क्या हुआ कि लिथोग्राफी प्रेस की इतनी ज़्यादा वो प्रेस वहाँ पर लग गई कि अब उनके जो चित्र थे वो दो दो रुपए में बिकने लगे। और इसी बात को आधार मानकर जो हमारे कला समीक्षक आगे आएंगे, जिनको आप पढ़ोगे कभी, आनंद कुमार स्वामी जी ने राजा रवि वर्मा को एक फुटपाथी चित्रकार भी बोल दिया था। क्यों? क्योंकि उनके चित्र अब इतने अधिक मात्रा में छपने लगे थे कि वो रोड पर भी पड़े हुए मिल जाते थे आसानी से। तो दोस्तों, ये थी राजा रवि वर्मा जी के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना। तो दोस्त पढ़ चुके हैं राजा रवि वर्मा को और उनके चित्र राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। उसी सीरीज में आगे आज हम पढ़ने वाले हैं माँ और बच्चा चित्र को, जिसके चित्रकार हैं जैमिनी रॉय, जिनको हम यामिनी रॉय भी बोलते हैं। तो दोस्तों, माँ और बच्चा जो चित्र है वो बहुत से आर्टिस्ट ने बनाया है और आज भी बना रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि सबसे फेमस माँ और बच्चा चित्र किसका है तो वो है यामिनी रॉय, जिनको हम जैमिनी रॉय बोलते हैं। वो थोड़ा सा बस इसलिए है कि आ, क्योंकि उनका जो संबंध है वो बंगाल से है और बंगाल में आ, कुछ शब्दों को अलग तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है। तो दोस्तों, ये वाला जो चित्र इन्होंने बनाया है वो कागज़ पर जल रंग से बनाया है, 1930 ईस्वी में बनाया है। आधुनिक काल का ये चित्र है और टेम्परा तकनीक में बनाया है। टेम्परा तकनीक दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, आपने अगर लघु चित्र शैलियों वाला वीडियोस देखे होंगे तो उसके अंदर हमने टेम्परा तकनीक को डिस्क्राइब किया था, और अगर आपने नहीं देखा है तो फिर भी मैं एक बार आपको बता देती हूँ। जब हम किसी कलर में, प्योर कलर में वाइट या फिर डार्क कलर मिला देते हैं और उस कलर को अपारदर्शी या ओपेक बना देते हैं तो वो कहलाता है टेम्परा। जैसे कि हमारे दीवारों पर कलर होता है तो वो टेम्परा ही होता है, ठीक है। वाइट वॉश में जिन कलर्स को हम यूज़ करते हैं, जो हमारे प्योर कलर अगर हम उठाते हैं तो वो पारदर्शी होते हैं, उसके आर पार हम शीट्स को देख सकते हैं। अगर हम कोई लाइन ड्रॉ करें और उसके ऊपर प्योर कलर कर दें तो वो लाइन हमें विजिबल होगी। लेकिन अगर हमने उसी कलर में वाइट या फिर डार्क कलर मिक्स कर दिया तो वो उस कलर को ओपेक बना देता है, अपारदर्शी बना देता है। और दोस्तों, ये जो चित्र है माँ और बच्चा यामिनी रॉय का, ये चित्र रखा हुआ है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। दोस्तों, आपकी बुक के अंदर लगभग जितने भी चित्र, मूर्ति या बाकी छापा चित्र आपके सिलेबस में है, उनका संरक्षण अधिकतर राष्ट्रीय संग्रहालय में है। बस इससे पहले अभी हमने एक चित्र पढ़ा था राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए, जो मैसूर कर्नाटक की चित्रशाला में रखा हुआ है। आगे देख लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले इस चित्र को हम देखेंगे कि ये दिखता कैसा है, उसके बाद हम चीज़ें देखेंगे। तो देखो देखो दोस्तों, ये है आपका चित्र माँ और बच्चा।
इस चित्र के अंदर एक महिला आकृति और एक शिशु को चित्रकार ने चित्रित किया है। देखिए, आधुनिक दौर के कलाकारों की एक ही खासियत थी, वो आधुनिक ही इसलिए कहलाए क्योंकि उन्होंने अपनी चित्रकला में प्रयोग किए और बाकियों से अलग अपनी कला को बनाया। तो जिस तरह से यामिनी रॉय ने अपने चित्रों को बनाया उस तरह से हमें कहीं भी देखने नहीं मिलते। अगर हम इस यामिनी रॉय के किसी दूसरे चित्र को भी देखेंगे तो एकदम से पहचान लेंगे कि ये चित्र यामिनी रॉय का है। और किन विशेषताओं से पहचानेंगे तो सबसे पहली विशेषता तो ये है जो इन्होंने मोटी काली लयदार रेखाओं का प्रयोग किया, एकदम डार्क डार्क मोटी मोटी आउटलाइन इन्होंने अपने चित्र में की है। चित्र और इन रेखाओं में गति दिखती है, लय दिखती है। इसके अतिरिक्त एक और जो खास बात है वो है ये आंखें। इस तरह की आंखें सिर्फ और सिर्फ यामिनी राय ने अपने चित्रों में चित्रित की हैं। देखिए, ये आंखें बिल्कुल नाक से शुरू होकर कान तक जाती हैं, तो मतलब कई बार तो ये गाल से भी बाहर निकलती हुई प्रतीत होती हैं। तो इस तरह की आंखें यामिनी रॉय ने अपने चित्रों में बनाई हैं। यामिनी रॉय लोक लोक कला से प्रभावित आर्टिस्ट थे। लोक कला समझते हैं ना, मतलब जो परंपरावादी कला है, है ना, जो हाँ हमारे घर में तीज त्योहारों पर चित्रकला हम या कला हमारे घर में बड़े मम्मी या दादी बना रही होती हैं, तो उस कला से प्रेरित आर्टिस्ट माना जाता है यामिनी रॉय को। उन्होंने उसी कला को थोड़ा सा मॉडर्न रूप दिया और उसको आधुनिक बनाया। अब इस चित्र में देखेंगे तो एक डार्क गहरे रंग की साड़ी महिला ने पहनी हुई है, बालों में सफ़ेद गजरा है और जो आभूषण है चाहे वो शिशु के हैं या माता के हैं, वो सफ़ेद टेम्परा कलर से उन्होंने दिखाया है। चित्र में अलंकरण के लिए उन्होंने लाल सॉरी हरे रंग का प्रयोग किया हुआ है, जिससे कि चित्र में अलंकरण आ गया है। शिशु को उन्होंने नग्न अवस्था में दिखाया है, माता की गोद में दिखाया है और शिशु का हाथ माता के वक्षस्थल पर है। इससे प्रतीत होता है कि बच्चा भूखा है, उसको भूख लगी है। इस चित्र में हमें कहीं पर भी वासना देखने को नहीं मिलती। यहाँ पे सिर्फ माता और पुत्र के बीच जो वात्सल्य है, जो ममता है, वो हमें यहाँ पर नजर आती है। दोस्तों, अब हम पढ़ लेते हैं कि इस चित्र को जो हमने देखा है उसको हम लिखेंगे कैसे, डिस्क्राइब कैसे करेंगे। तो ये है कि यामिनी रॉय ने इस चित्र को 1930 में जल रंग की ही टेम्परा विधि से बनाया। माँ और बच्चे के बीच असीम प्रेम को इन्होंने इस चित्र में दिखाया है और स्त्रीत्व की संपूर्णता में, मतलब एक स्त्री को संपूर्ण तभी माना जाता जब वो माँ बन जाती है, तो इसी चीज को यहाँ पे चित्रकार ने दिखाया है। और भारतीय दर्शन की आत्मा को, यही भारतीय दर्शन की आत्मा है कि एक स्त्रीत्व, एक स्त्री का स्त्रीत्व ही उसे तब प्राप्त होता है जब वो माँ बन जाती है।
रेखाओं, वक्रों, अर्धवक्रों के लयात्मक घुमावों से न केवल माँ और बच्चे की शारीरिक संरचना को उभारा गया है, अपितु अलंकरणों की जो कमी है उसको पूरा करने के लिए भी चित्रकार ने हरे, सफ़ेद, सलेटी व काले रंगों व रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन यहाँ पर स्थापित किया हुआ है। इस चित्र की विशेषता है कि इसे सपाट, पीले, गहरे, भूरे, सफ़ेद, सिंदूरी रंगों से एक ही तल, अग्रतल पर चित्रित किया गया है। दोनों मानव आकृतियों में चेहरे के भाव तथा आंखों के आकार समान हैं, किंतु विस्मयकारी हैं। पौधों के पत्तियों व फूलों में साधारण सी चित्रकारी की गई है। इस चित्र में अलंकरणों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं हुआ है, केवल सफेद रंग पर काली रेखाएं आभूषणों का आकार प्रदान करती दिखाई गई हैं। माँ ने अपनी गोद में बच्चे को जिस मुद्रा में पकड़ा हुआ है उससे उसके शरीर के उभारों की विशिष्टता प्रदान की गई है। हाथों व पैरों की उंगलियों की कोमलता को लयात्मक रेखाओं के द्वारा चित्रकार ने विशिष्ट बना दिया है। तो दोस्तों, ये था आपका चित्र माँ और बच्चा, जिसके चित्रकार थे यामिनी रॉय। अब हम पढ़ेंगे यामिनी रॉय के बारे में कि ये कौन थे। तो यामिनी रॉय का जन्म हुआ था अठारह सौ सतासी में पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा जिले में एक जगह है बेलियाटोर नामक। इस जगह पर एक जमींदार परिवार में इनका जन्म हुआ था। तो इनका जो परिवेश था वो ग्रामीण था और संस्कृति से भली भांति परिचित थे ये। तो इसीलिए इन्होंने अपनी कला को आधुनिक व परंपरा से बेहतर संयोजन से प्रस्तुत किया। जैसा कि मैंने बताया कि इन्होंने परंपरावादी कला को ही आधुनिक किया और दोनों के मेल से अपनी कला को प्रस्तुत किया हम सभी के सामने। धीरे धीरे इनके चित्रण में परिपक्वता का समावेश होता गया। यद्यपि इन्होंने अपने चित्र में अनेक प्रयोग किए, जैसे कि 1925 में कालीघाट शैली में चित्र बनाने इन्होंने आरंभ कर दिए। और इस शैली की क्या विशेषता थी कि चमकदार रंग और लहरदार वक्रों का अनुकरण इसके अंदर किया जाता था। कुछ समय के लिए इन्होंने जीसस क्राइस्ट यानी कि ईसा मसीह पर भी और उनके जीवन पर आधारित भी कुछ चित्र बनाए। ये खुद ईसाई संप्रदाय से नहीं थे, लेकिन इन्होंने इनके जीवन पर चित्र बनाए। और यामिनी रॉय पे ये क्वेश्चन कई बार कॉम्पिटिशन्स में पूछा जाता है कि ऐसे कौन से आधुनिक आर्टिस्ट हैं जिन्होंने ईसा मसीह पर चित्र बनाए हैं, तो उसका आंसर होता है यामिनी रॉय। तो यामिनी रॉय की चित्रकारी ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति तब प्राप्त की जब 1946 ईस्वी में लंदन में तथा उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में न्यूयॉर्क में अपने चित्रों की प्रदर्शनी इन्होंने लगाई और लोगों ने इनके काम की सराहना की।
तो दोस्तों ये था आपका माँ और बच्चा चित्र और उसके आर्टिस्ट यामिनी रॉय के बारे में हमने इस वीडियो में जाना। हल्दी चक्की और हल्दी पीसने की चक्की, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके बोर्ड एग्जाम सेकंड टर्म में आ सकता है। तो शुरू करते हैं इसको। तो दोस्तों ये चित्र अमृता शेरगिल का है, इन्होंने इसको कैनवास पर तेल रंग से बनाया है। राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र सुरक्षित है। आधुनिक या समसामयिक, समसामयिक से मतलब समकालीन, यानी कि ये आधुनिक समकालीन काल का चित्र है और 1940 ईस्वी में ये चित्र अमृता शेरगिल ने बनाया है। दोस्तों आधुनिक और समकालीन में दोनों चीज़ों के बारे में आपको बता चुकी हूँ, आधुनिक क्या है, समकालीन क्या है। फिर भी बता दूँ, आधुनिक चित्रकला की दृष्टि से अगर हम आधुनिक काल की बात करते हैं तो वो होता है आपका बंगाल शैली का समय और बंगाल शैली के बाद का समय। और हम अगर समसामयिक या समकालीन की बात करते हैं तो ये होता है आपका वो वाला पीरियड जो अभी चल रहा है कला के क्षेत्र में या फिर अभी अभी पास आउट हुआ है, यानी कि वो कलाकार समकालीन कलाकार कहे जाते हैं जो आज अभी कला के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं या अभी जल्दी में ही उनकी मृत्यु हुई है। तो दोस्तों सबसे पहले हल्दी चक्की चित्र हम देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये महिला आकृति है जो चक्की पर हल्दी पीस रही हैं। ये देखिए ये चक्की है, यहाँ पर तीन महिलाएं बैठी हुई हैं, चक्की चला रही हैं और एक महिला पेड़ की आड़ से इनको बातें करते हुए या चक्की चलाते हुए देख रही है या इनकी बातों को सुनने का प्रयास कर रही है। देख लेते हैं इस चित्र में क्या दे रखा है। तो हल्दी चक्की 1940 में कैनवास पर तेल रंगों के माध्यम से अमृता शेरगिल ने बनाया है। इस चित्र में भारतीय ग्रामीण परिवेश की महिलाओं को कैसे अपनी एकल गतिविधि को सामूहिक बनाकर पूर्ण करती हैं, मतलब समूह में बैठकर किस तरह से वो अपनी दैनिक जीवन की गतिविधियों को करती हैं, वो दिखाया है। चित्रकार ने बहुत ही खूबसूरती से इस चित्र को प्रदर्शित किया है। वास्तव में ग्रामीण भारत की महिलाएं अपनी बोझिल जिंदगी को इसी तरह सामूहिक रूप देकर आसान बना लेती हैं। यह चित्र उसी जीवन शैली को अभिव्यक्त करता है। इस चित्र की हरे, पीले व गहरे रंग की धुंधली पृष्ठभूमि में तीन महिलाओं को दो बड़े वृक्ष के पीछे हल्दी पीसने वाली चक्की के इर्द गिर्द बैठे हुए दिखाया गया है, जबकि एक अन्य महिला को काले लिबास में वृक्ष के दो तनों के पीछे अपने दाहिने कान को, दाहिने हाथ को कान के पास तक ऊपर उठाए दिखाया गया है। सभी के परिधान चटक हैं। पीले, लाल व सफेद रंग से चित्रकार ने इनको चित्रित किया है।
एक महिला ने चक्की का हैंडल पकड़ रखा है। उनमें से एक बालिका वृक्ष के मूल तने पर पीठ सटाए बैठी हुई दिखाई पड़ती है, जिसने अपने दाहिने हाथ में वृक्ष की एक डाली को पकड़ा हुआ है। इस चित्र में महिलाओं के चेहरे स्पष्ट नहीं हैं, किंतु एक महिला द्वारा पहने गए पैर के आभूषण को सूक्ष्मता से यहाँ पर अमृता शेरगिल जी ने दिखाया है। वृक्ष के तने महिलाओं द्वारा पहने गए परिधान इस चित्र को विशेषता प्रदान कर रहे हैं। चित्रकार अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों में भारतीय परिवेश में महिलाओं की दुर्दशा व काम के बोझ को अपनी रचनाओं की विषय वस्तु बनाया है। उनकी कई रचनाएं ख्याति प्राप्त हैं, उन्हीं में से यह रचना भी अपना एक विशेष स्थान रखती है। अति साधारण सी विषय वस्तु ने अमृता को विशिष्ट बना दिया है। तो दोस्तों ये था चित्र हल्दी पीसने वाली, और ये चित्र बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आ, ये वाला जो चित्र है ये नया आपके सिलेबस में ऐड हुआ है, पिछले साल ही ऐड हुआ है और काफ़ी सिलेबस कम हुआ है, लेकिन इसको ऐड किया गया है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब जैसे कि हम जिस चित्र को पढ़ रहे हैं उसके चित्रकार को भी हम थोड़ा सा पढ़ रहे हैं, तो अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे अमृता शेरगिल के बारे में। तो दोस्तों अमृता शेरगिल जो हैं, पहले हम इसमें जो लिखा है उसको पढ़ लेंगे, लेकिन थोड़ा सा जान लेते हैं अमृता शेरगिल के बारे में। तो अमृता शेरगिल के जो पिता थे वो पंजाबी थे, लेकिन इनकी जो माँ थी वो हंगरियन थी, और इनका जन्म भी 1913 यानी 30 जनवरी 1913 हंगरी के बुडापेस्ट नामक नगर पे हुआ था। अब इन दोनों के प्रभाव से, मतलब पिताजी पंजाबी थे, सिख थे, और जो माता थी वो हंगरियन थी, तो इन दोनों के प्रभाव से इनकी कला में दोनों तरह की परंपराएं देखने के लिए मिलती हैं, दोनों तरह की संस्कृति हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो इसी कारण कह देते हैं कि अमृता पर दोनों संस्कृतियों का प्रभाव था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1921 में इनका जो परिवार था वो भारत लौट आया था। कला में असाधारण रुचि के कारण इन्होंने फ्रांस में एक कला विद्यालय है जिसको हम इकॉल नेशनल बोल देते हैं, वहाँ पर इन्होंने गया, वहाँ पर एडमिशन लिया और वहाँ पर तेल चित्रण इन्होंने सीखा। ये सेजान और वॉन गो से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थी। दोस्तों सेजान और पॉल गॉगिन पश्चिमी सभ्यता से के प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं।
ये दोनों गुण इनके तेल चित्र तीन कन्याएं, यानी इनका एक और चित्र है यानी कि तीन कन्याएं जो कि ऑयल Painting है, उसमें भी सेजान का अलंकरण और गोगिन की रमणीयता इस चित्र में देखने मिलती है। इनका मानना था कि कल्पनाएं बंधन मुक्त होती हैं और वे कलाकार की रचनाओं में दिखनी चाहिए, ना कि वे वाद विवाद की बेड़ियों में जकड़ी हुई हों। ये पाश्चात्य यथार्थवाद, दोस्तों यथार्थवाद के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि कौन सा कलाकार इसी चैप्टर से कौन सा कलाकार ऐसा है जो यथार्थवाद से प्रभावित थे। तो आपकी कमेंट को मैं ज़रूर पढ़ूंगी और रिप्लाई भी दूंगी। तो सभी को बताना है कि यथार्थवाद से कौन से कलाकार प्रभावित थे, तो अमृता शेरगिल के अलावा। इसके अलावा बंगाल की वॉश तकनीक के विरुद्ध अमृता शेरगिल रही हैं। मतलब क्योंकि मैंने बताया ना कि बंगाल शैली अलग चल रही थी, आधुनिक कलाकार अलग अपनी पेंटिंग्स बना रहे थे, तो इन्होंने बंगाल Painting से प्रभावित नहीं हुई, ये प्रभावित हुई यथार्थवाद से। ठीक है, इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं हमारी हिल वुमेन्स, जिसको हम बोल देते हैं पहाड़ी औरतें या पहाड़ी कन्याएं। दूसरा है red clay elephant, the red Varda, resting, women resting in a charpai and the haldi grinder, जिसको हम पढ़ रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा भी अमृता शेरगिल के बारे में मुझे आप लोगों को कुछ बताना है। दोस्तों अमृता शेरगिल भारत की पहली आधुनिक महिला चित्रकार के रूप में जानी जाती हैं। देखिए महिला चित्रकार इससे पहले भी हुई हैं, लेकिन आधुनिक महिला चित्रकार सबसे पहले अमृता शेरगिल हैं और इनकी मृत्यु मात्र 28 साल की उम्र में हो गई थी, यानी कि 1941 में इनकी मृत्यु हो गई थी। मात्र 28 साल की उम्र में इन्होंने इतना नाम कमाया, इतने ज़्यादा अवार्ड इन्होंने चित्रकला के क्षेत्र में जीते कि आज हम इनको अपनी बुक्स में पढ़ते हैं। दोस्तों 1940 का चित्र हम पढ़ रहे हैं हल्दी ग्राइंडर यानी हल्दी पीसने वाली। यह चित्र इन्होंने अपनी मृत्यु से जस्ट एक साल पहले बनाया था। तो दोस्तों ये थी अमृता शेरगिल और ये था इनका चित्र हल्दी पीसने वाली। आशा करती हूँ दोस्तों आपको दोनों चीज़ें अच्छे से समझ आई होंगी। आएगा। शुरू करते हैं मदर टेरेसा चित्र को। सबसे पहले इस चित्र को देख लेते हैं कि ये किस तरह से हमको यहाँ पर दिख रहा है। तो दोस्तों इस चित्र में हमें दिख रही हैं महिला आकृतियाँ। एक ने सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है जिस पे नीले रंग की पट्टी है और दूसरी ने पीले रंग की साड़ी पहनी है जिसकी साड़ी पर भी किनारी है नीले रंग की, और साथ ही साथ एक महिला आकृति को नीचे जमीन पर घुटनों के बल बैठे हुए दिखाया है। जो महिला आकृति है उसमें से एक महिला के दो चेहरे हैं जो बिल्कुल बीच में है। चित्र को लगभग तीन भागों में यहाँ पे चित्रकार ने बनाया है।
और जो बीच वाली आकृति है उसने एक बड़े से मानव शरीर को, पुरुष आकृति को अपने गोद में लेटा रखा है, जिसका पैर तीसरी महिला आकृति के गोद में भी जा रहा है और उसकी गोद में एक छोटे से बच्चे को यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किया है। यहाँ पर जो तीसरी सबसे छोटी महिला आकृति है उनको उसने शरीर के ऊपरी भाग पर वस्त्र ना पहना करके शरीर के निचले भाग पर हरे रंग का कुछ कपड़ा पहनाया हुआ है। चित्र में अगर हम देखें तो यहाँ पर बीच वाली महिला आकृति हाथ से कुछ इशारा कर रही है और इधर चित्र में किसी भी महिला के, यानी कि जो दो महिलाएं जो माँ के रूप में यहाँ पे चित्रकार ने दिखाई हैं, क्योंकि जिनके हाथ में एक वयस्क, जिनकी गोद में एक वयस्क पुरुष है और एक छोटा सा शिशु है, उसका चेहरा यहाँ पर चित्रकार ने नहीं दिखाया है। दोस्तों देख लेते हैं कि इस चित्र के बारे में यहाँ पर क्या डिटेलिंग दी गई है। तो दोस्तों चित्र का नाम मदर टेरेसा और चित्रकार है एम एफ हुसैन। कैनवास पर बना हुआ है ये चित्र, तेल और एक्रेलिक रंगों के मिश्रण से बना हुआ है और ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में आज की डेट में रखा हुआ है। अगर आप चाहें तो वहाँ पर जाकर आप इस चित्र को देख सकते हैं। आधुनिक काल का दोस्तों ये चित्र है और ये चित्र एम एफ हुसैन ने उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन, नाइनटीन सेवेंटी नाइन ईस्वी में बनाया है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर एक वर्ड नया आया है एक्रेलिक। तो एक्रेलिक मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, ये वाटर कलर का ही एक वर्जन है जिसके अंदर इन रंगों को हम आ, सफ, आ, पानी की सहायता से ही कैनवास पर लगाते हैं, लेकिन विशेषता ये होती है कि कुछ समय के बाद ये सूख जाते हैं और इनको हटाया नहीं जाता। वाटर कलर में क्या होता है कि उनको एक बार लगा दिया फिर वो पानी से बह जाते हैं, अगर उस पर दोबारा से पानी पड़ जाए तो वो बह सकता है, सकता क्या है, बह ही जाता है, लेकिन एक्रेलिक कलर में ऐसा नहीं होता। इस चित्र के बारे में हम बताएंगे यहाँ पर। तो मदर टेरेसा कैनवास पर बनी हुई एक श्रृंखला है जिसको 1979 में मकबूल फिदा हुसैन, जो कि एम एफ हुसैन का पूरा नाम है, इन्होंने आरंभ की थी। इस चित्र को तेल व एक्रेलिक रंगों के माध्यम से यहाँ पर बनाया गया है। ख्याति प्राप्त इस चित्र में विश्व प्रसिद्ध ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्थाओं द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्य के रूपों को दर्शाया गया है। नीले बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल व रंग भेद जैसी विकृत भावनाओं को चेहरे पर ना ही दिखाया जाए या ना आभास दें। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रम प्रदान किया गया है। कौन सी? वो जो हरे कपड़े में हमने एक छोटी सी बच्ची को देखा था। दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है।
एक दाहिना हाथ उसे आशा, धैर्य और हिम्मत में रखने का संकेत देता हुआ प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर वाली पीली साड़ी आकृति के साय में एक शिशु का लालन पोषण करती ममतामयी आंचल में जीवन की तमाम खुशियों का सार समेटे हरे रंग की पत्तियों से इस चीज को दिखाया है। इस चित्र में चित्रकार ने तीन चरणों में बांटकर अपनी भावनाओं को अभिव्यक्ति दी है। दोस्तों, ये था इस चित्र के बारे में वो बातें जो हमको मिल जाती हैं नेट पे, गूगल पे और आ, हमारी बुक्स में। अब इस चित्र के बारे में एक खास बात मैं आपको बताने जा रही हूँ जो आपको किसी चित्र में या गूगल पे नहीं मिलेगी। तो ये है एक कहानी जब प्रेस रिपोर्टर ने, जब एम एफ हुसैन ने अपनी मदर टेरेसा इस सीरीज़ को लॉन्च किया तो प्रेस रिपोर्टर ने एम एफ हुसैन से क्वेश्चन पूछा। वो क्वेश्चन ये था कि आपने इस चित्र में जो महिलाएं हैं उनके चेहरे को क्यों नहीं दिखाया है? तो इस पर एम एफ हुसैन का जवाब था कि जब मैं दो साल का था तो मेरी माता गुजर गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी और उस वक्त मैं उस अवस्था में नहीं था कि मैं अपनी माता को देख पाता और पहचान पाता या उनकी स्मृतियों को याद रख पाता। तो इस कारण मैं अपनी माता को नहीं पहचानता हूँ वो कैसी दिखती है, इसलिए मैंने इन महिला आकृतियों को फेस नहीं दिया है। तो ऐसा एम एफ हुसैन का कहना था, जो कि एक बहुत ही संवेदनशील सी बात हमको आज अगर हम सुनते हैं तो लगती है। देख, देखो दोस्तों, एम एफ हुसैन का जन्म हुआ था 1915 में और जब वो दो साल के रहे होंगे यानी कि 1917 या 18 में उन्होंने अपनी माँ को खो दिया था और उस वक्त कैमरा भी अस्तित्व में नहीं था, तो वो अपनी माँ को देख ही नहीं पाए, पहचान ही नहीं पाए, महसूस ही नहीं कर पाए और उन्होंने उसी भाव के साथ इस चित्र को चित्रित किया है। अब जान लेते हैं हम एम एफ हुसैन के बारे में। तो एम एफ हुसैन का जन्म हुआ था दोस्तों 1915 में और उनकी मृत्यु हुई है 2011 में। इनका जन्म 1915 में हुआ मध्य प्रदेश के पंधारपुर में, ठीक है। और इन्होंने जो अपनी आरंभिक शिक्षा थी वो इंदौर से ली। J J school of art college में ये मुंबई गए और वहाँ पर इन्होंने कला की परि, आ, आ, कला की शिक्षा को ग्रहण किया, किंतु परिस्थितिवश इनको आ, अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ना पड़ा। देखिए, ये बचपन से ही चित्रकार बनना चाहते थे और क्योंकि मुस्लिम धर्म में बहुत जल्दी से इस तरह के कार्य करने की परमिशन नहीं दी जाती है, दूसरा ये इन बैकग्राउंड से भी बहुत ज़्यादा गरीब थे, तो इस कारण से इनको चित्रकारी जो सीखनी पड़ी या इन्होंने जो चित्र बनाने शुरू किए वो परिवार को इनको छोड़ना पड़ा। उसके बाद इन्होंने अपना जीवन यापन करने के लिए पोस्टर बनाने शुरू करे जो कि वो सिनेमा जगत से बनाते थे। एम एफ हुसैन के बारे में अगर आपने थोड़ा बहुत इससे पहले जाना होगा तो इससे पहले चैप्टर है जिसके अंदर हमने पैक ग्रुप के बारे में पढ़ा था, जिसको हम प्रगतिशील ग्रुप भी बोल देते हैं।
तो इस ग्रुप से भी मकबूल फिदा हुसैन जुड़े थे। इन्होंने आ, आपने सुना होगा कि माधुरी दीक्षित के इन्होंने बहुत सारे चित्र सीरीज़ बनाए हैं। अमृता राव की इन्होंने, अमृता सिंह की इन्होंने बहुत सारी चित्र बनाए हैं, सीरीज़ बनाई हैं। इसके अलावा इन्होंने फ़िल्मों के पोस्टर भी बनाए हैं। एक इस इधर ही हम देख रहे हैं कि सुनहरा संसार नामक चित्र जो मुंबई आर्ट सोसाइटी द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रदर्शित किया गया था। इसके बाद इन्होंने अपने कार्यों की श्रृंखलाबद्ध, मतलब एक के बाद एक प्रदर्शनियां लगाई, जिससे इनको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हो गई। आरंभ में वे बसोली चित्रशैली से प्रभावित थे। इसके चटक व चमकीले रंगों को इन्होंने अपने चित्रों में प्रयोग किया था। इसके अतिरिक्त इन्होंने रामायण, महाभारत पर बहुत से चित्रों की श्रृंखला बनाई जो कि विश्वविख्यात भी है। हिंसा, अन्याय व निराशा को प्रदर्शित करते इनके चित्र अधिकतर हमें देखने मिलते हैं। मदर टेरेसा चित्र में इन्होंने प्रेम दिखाया है, आशा दिखाई है, करुणा को अभिव्यक्त किया है। जबकि ब्रिटिश राज पर आधारित श्रृंखला जो इन्होंने बनाई है वो व्यंग्यात्मक बोध कराती है, मतलब कहीं ना कहीं मजाक सी उड़ाती प्रतीत होती है। इन्होंने खाड़ी युद्ध पर आधारित कुछ प्रसिद्ध चित्र बनाए, जैसे the theatre of the absurds and splash front page इत्यादि। हुसैन के चित्रों में पिकासो का प्रभाव, ग्रिश व लेयर जैसे यूरोपीय चित्रकारों का प्रभाव हमको देखने मिलता है। साथ ही भारत की बसोली व जैन लघु चित्र शैली का प्रभाव भी यहाँ पर एम एफ हुसैन के चित्रों में हमें देखने को मिल जाता है। हुसैन द्वारा जो चित्र बने हुए हैं वो किसी भी एक शैली से संबंध नहीं रखते, बल्कि उनकी शैली समकालीन है, मतलब समय के साथ उनके चित्रों में बदलाव होता गया है। इनकी जो कला की जड़ें हैं वो अतीत से जुड़ी हुई हैं, परंतु सोच व शैली समकालीन व आधुनिक है, जिसकी मौलिकता साफ झलक पड़ती है। हुसैन के चित्रित कार्यों को भारत सरकार ने पद्मश्री, पद्म भूषण व पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया है। मैसूर विश्वविद्यालय व बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने उन्हें डीलिट की उपाधि से भी सम्मानित किया है। दोस्तों, ये है एम एफ हुसैन के बारे में वो बातें जो हमें बुक्स में मिलती हैं। अब मैं आपको बताऊंगी एम एफ हुसैन के बारे में वो बातें जो आपको बुक्स में नहीं मिलेंगी। तो सबसे पहले, क्योंकि एम एफ हुसैन बहुत ही गरीब परिवार से संबंध रखते थे और उन्होंने अपनी कला से, अपने टैलेंट से अपने जीवन में बाकी सब चीज़ों को, उपलब्धियों को प्राप्त किया, लेकिन वो कभी भी चप्पल या जूता पैर में नहीं पहनते थे। और ऐसा पूछने का कारण, और वो आ, मतलब प्लेन में भी सफ़र करते थे, तो उनको हर एयर इंडिया ने ये परमिट दिया हुआ था कि वो बिना शूज़ के एयरपोर्ट पर जा सकते हैं, जबकि ऐसा कोई दूसरा नागरिक नहीं कर सकता।
और ऐसा उनको छूट इसलिए दी गई थी क्योंकि वो कभी भी चप्पल जूता नहीं पहनते थे, जिसका कारण उन्होंने बताया कि मैं चप्पल जूता पहन लेता हूँ अगर तो मैं अपने पुराने दिनों को भूल जाऊँगा, तो अपने पुराने दिनों को याद रखने के लिए मैं पैरों में चप्पल जूता नहीं पहनता। इसके अतिरिक्त एम एफ हुसैन का जो लाइफ है वो बहुत से विवादों से घिरी हुई है और उनके जीवन का एक सबसे बड़ा विवाद ये था कि उन्होंने अपने जीवन में भारत में जो आ, माता सरस्वती हैं, हिंदुओं की प्रमुख देवी हैं, ज्ञान की देवी मानी जाती हैं, उनका चित्रण किया और उन्होंने उसको नग्न अवस्था में चित्रित कर दिया। उन्होंने उनको कपड़े नहीं पहनाए। तो इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ, हिंदू लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची, उन पर केस किया गया और उन्होंने अपने उस चित्र को वापस लेने से मना कर दिया। तो उसके फलस्वरूप क्या हुआ कि उनको भारत से निकालने का आदेश भारत सरकार ने दे दिया। अब उनको भारत छोड़ना पड़ा। भारत छोड़ने के बाद उन्होंने नागरिकता अपनाई सऊदी अरब कतर की और 2011 में सऊदी अरब कतर में ही उनका निधन हो गया। तो दोस्तों ये थे एम एफ हुसैन और ये था एम एफ हुसैन का वर्ल्ड फेमस चित्र मदर।
तो दोस्तों चैप्टर नंबर 11 समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र में जो आपके सिलेबस के चार चित्र और चार आर्टिस्ट दिए गए थे वो हम अपनी वीडियो में पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। अब इस चैप्टर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपसे परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उन्हें देख लेते हैं।
मदर टेरेसा नामक चित्र में क्या प्रदर्शित किया गया है, इसके रचनात्मक संयोजन का वर्णन कीजिए। तो मदर टेरेसा चित्र के चित्रकार का नाम मकबूल फिदा हुसैन है, जिसको एम एफ हुसैन बोल देते हैं हम। और इस चित्र में इन्होंने ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्था द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्यों रूपों को दर्शाया है। नीले बॉर्डर वाली साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल में रंग भेद जैसे विकृत भावनाओं से परे रंगीत रंग रहित चेहरे का आभास होता है। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रय प्रदान किया गया है, तो दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उन्हें आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत देता प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर के साथ चित्रित पीली साड़ी वाली आकृति एक शिशु का लालन पालन ममता मई आंचल में करती, देखो दोस्तों यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं ना होके मई है, ममता मई आंचल में करती दिखाई पड़ती है। इस तरह इस चित्र को तीन चरणों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावना को अभिव्यक्ति दी है।
क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। मद का मतलब होता है अभिमान, मैंने पहले भी बताया था। तो अभिमान चूर्ण चूर्ण करते हुए, घमंड तोड़ते हुए नामक चित्र में किस विषय को चुना गया है? क्या कलाकार चित्र के द्वारा उसे प्रकट करने में सफल रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर। राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र का विषय हिंदू धर्म की पवित्र धार्मिक पुस्तक रामायण से लिया गया है। इस चित्र में चित्रकार के द्वारा रामायण में घटित होने वाली उस घटना को चित्रकार ने साकार रूप से चित्रित किया है, जिसके अंतर्गत श्री राम समुद्र को पार करने के लिए रास्ता मांगने की गुहार लगाते हैं, लेकिन समुद्र अपने अभिमान में चूर होकर श्री राम की पुकार को नकार देते हैं, जिससे श्री राम समुद्र को सुखाने की चेतावनी देते हुए धनुष पर बाण चढ़ाते हैं। राम को क्रोध में देखकर समुद्रदेव बाहर आते हैं और उनसे विनती करते हैं कि वे उन्हें क्षमा कर दें। हमें लगता है राजा रवि वर्मा इस पूरे दृश्य को साकार रूप देने में पूरी तरह से सक्षम रहे हैं। चित्र में श्री राम को सफेद धोती पहने तथा हाथ में धनुष बाण पकड़े चित्रित किया गया है तथा समुद्र देव को लहरों के बीच में अपनी दोनों पत्नी के साथ चित्रित किया गया है। चित्र को देखकर ऐसा आभास होता है कि यह घटना अभी कहीं पर घटित हुई है। तो दोस्तों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है, माँ और बच्चा नामक चित्र में कला की शैलीगत विशेषताओं पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर माँ और बच्चा चित्र की शैलीगत विशेषताएं बच्चों आपको बतानी है। तो माँ और बच्चा चित्र के चित्रकार का नाम जामिनी रॉय, यामिनी रॉय, जैमिनी रॉय, सारी एक ही बात है। तो यामिनी रॉय की कला लोक कला और आधुनिक कला का सम्मिश्रण है। माँ और बच्चा चित्र में भी यह विशेषता देखने के लिए मिलती है। कौन सी विशेषता? मतलब चित्र के अंदर आधुनिकता का भी सम्मिश्रण हमें देखने मिलता है और पारंपरिकता का भी आ, कुछ पुट हमें इस चित्र में देखने मिलता है। इस तरह से यामिनी राय का माँ और बच्चा चित्र आधुनिक और परंपरागत शैली से मिलकर बने आदित्यपूर्ण कृति है। इस चित्र की विशेषता इसके सपाट पीले, गहरे भूरे, सफेद व सिंदूरी रंगों का अद्भुत सौजन्य है। दोस्तों यहाँ पे जो कैमरा लिखा हुआ है ये कैमरा नहीं है, ये टेम्परा है। टेम्परा विधि से बनाई गई इस चित्र में माँ और बच्चे के बीच में असीम प्रेम को दिखाया गया है। स्त्रीत्व की संपूर्णता में मातृत्व की अनिवार्यता भारतीय दर्शन को भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। अलंकारों की कमी को पूरा करने के लिए चित्रकार ने चित्र में हरे, सफेद, ये स्लेट ना होकर के सफेद है, काले रंग पर रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन स्थापित किया है। दोनों मानवाकृतियों के चेहरे के भाव तथा आंखों का आकार लगभग समान है, परंतु विस्मयकारी है। इस चित्र की कोमलता और लयात्मक रेखाओं ने इस चित्र को विशिष्ट बना दिया है। देख लेते हैं question number four. Question number four है, राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियों का विवरण दीजिए। तो राजा रवि वर्मा को भारत के पौराणिक चित्रकार के रूप में जाना जाता है। इन्होंने छाया प्रकाश का प्रयोग करके सर्वप्रथम भारत में तेल रंगों से चित्रांकन करना आरंभ किया। इस कारण इन्हें भारत का पहला तेल चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों, भारत के पहले तेल चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। और इस पर एक क्वेश्चन भी मैंने जीएस जीके वाला जो अभी इन दिनों मैंने चलाया है, जो मैं रोज़ एक वीडियो डालती हूँ जिसमें मैं कुछ जीके और जीएस के क्वेश्चन अपलोड करती हूँ, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ था। तो राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियाँ हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, रावण और जटायु, इंद्रजीत की विजय, भारतीय विक्रेता और शकुंतला का दुष्यंत को पत्र। ये जो भारतीय विक्रेता है ये भारतीय फल विक्रेता यानी कि फ्रूट सेलर है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, ग्रामीण परिवेश पर आधारित अमृता शेरगिल के चित्र हल्दी चक्की का विवेचन कीजिए। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं इसको। हल्दी चक्की चित्र में हरे पीले गहरे रंग से धुंधली पृष्ठभूमि में तीन महिला आकृति को दो बड़े वृक्ष के हल्दी पीसने वाली चक्की के इर्द गिर्द बैठे हुए दिखाया है। इसके अतिरिक्त एक महिला को काले लिबास में वृक्ष के दोनों तनों के पीछे अपने दाहिने हाथ को कान के पास तक ऊपर उठाए चित्रित किया गया है। सभी के परिधान चटक हैं, लाल और सफेद रंग से चित्रित हैं। एक महिला को चक्की का हैंडल पकड़े हुए दिखाया गया है। चित्र में एक बालिका को वृक्ष के मूल तने से पीठ सटाए बैठे हुए दिखाया गया है, जिसने अपने दाहिने हाथ में वृक्ष की एक डाली को पकड़ा हुआ है। इस चित्र में महिला के चेहरे स्पष्ट नहीं हैं, किंतु एक महिला ने जो अपने पैरों में आभूषण पहना है उसको चित्रकार ने बहुत अच्छे से दिखाया है। वृक्ष के तने महिलाओं द्वारा पहने गए परिधान क्षेत्र की विशिष्टता, मतलब वृक्षों के तने और महिलाओं के जो वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं यानी कि परिधान जो उन्होंने पहने हुए हैं वो उस जगह की यानी क्षेत्र की विशिष्टता यानी विशेषता को दर्शाते हैं।
अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों में भारतीय परिवेश में महिलाओं की दुर्दशा में काम के बोझ को अपनी रचनाओं में महत्वपूर्ण स्थान दिया है और उनके चित्रों के विषय भी लगभग यही रहे हैं। तो दोस्त।
तो दोस्तों ये था आपका चैप्टर नंबर 11। कुछ लोगों की बुक में चैप्टर नंबर 12 है, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र। तो बेटा आपने चारों आर्टिस्ट और उनकी चारों कृतियों यानी कि चित्रों के बारे में पढ़ा और जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से आपसे पूछे जा सकते थे उनको भी हमने डिस्कस किया है। आशा करती हूँ बेटा आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, आप अच्छे मार्क्स अपने एग्जाम्स में लेकर के आएंगे। सभी के नंबर 15 में से 15 आएंगे। सभी को ऑल द बेस्ट बेटा। लेकिन अगर आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।